हेलो दोस्तों, तो आज मैं लेकर के आया हूँ Book Reading का 20वां क्लास। यह एक 25 दिनों का सीरीज चल रहा है। इस सीरीज को उन लोगों के लिए बनाया गया है जिन लोगों को इंग्लिश पढ़ने नहीं आता है, जिन लोगों को इंग्लिश पढ़ करके उसका हिंदी मीनिंग निकालने नहीं आता है, या जिन लोगों को इंग्लिश का वर्ड मीनिंग याद नहीं है, या जिन लोगों को इंग्लिश का ग्रामर में कुछ भी याद नहीं है या पता नहीं है, उन लोगों के लिए इस सीरीज को बनाया गया है। तो अगर आपको इंग्लिश आती है और इस वीडियो पे चले आए हैं तो घबराने की कोई बात नहीं। इस वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखें। मैं विश्वास दिलाता हूं कि इसमें से, इसी चैप्टर से आपको कुछ ऐसा सीखने को मिलेगा जो कि आपको पहले पता नहीं होगा। इस वीडियो में आप लोग सीखेंगे कि एक डाकिया है जिसे इंग्लिश में पोस्टमैन बोला जाता है, उसके बारे में आप लोग कैसे दो चार सेंटेंस इंग्लिश में बोलेंगे, इस क्लास में आज आप लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास का। पहला, dwelling place and house. Dwelling place यानी निवास स्थान और हाउस यानी घर। तो इतना का हिंदी मीनिंग हुआ कि रहने का स्थान और घर, यानी एक डाकिया है वह किस तरीके से काम करता है, उसका रहने का स्थान और घर क्या है, चलिए हम देखते हैं। A postman lives in cities and towns. अ यानी एक, पोस्टमैन यानी डाकिया, लिव्स यानी रहता है, इन सिटीज यानी शहरों में, एंड टाउन्स यानी नगरों में। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि एक जो डाकिया होता है वह नगरों और शहरों में रहता है। तो यह सिटी सिंगुलर नाउन होता है, उससे बना है सिटीज प्लूरल नाउन, इसमें एस जोड़ करके इसका भी टाउन का प्लूरल बना है। तो यह प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस है जिसमें लिव वर्ब का पांचवा फॉर्म का यूज किया गया है। तो अगर आपको टेंस नहीं आती है तो इसी चैनल पे सभी टेंस को सिखाया गया है, जो कि आप इस वीडियो को देखने के बाद इस चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के टेंस के वीडियो को देख सकते हैं। अगला सेंटेंस है, he is a poor man so his house is small, it is made of brick and stone. He यानी वह, यानी पोस्टमैन की बात हो रही है, तो आप यहाँ पे अ पोस्टमैन भी लिख सकते हैं। ही यानी वह यानी डाकिया, इज यानी है, अ यानी एक, पुअर यानी गरीब, मैन यानी आदमी। तो इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि वह एक गरीब आदमी है।
यानी एक डाकिए के बारे में आप लोग सीख रहे हैं कि कैसे उसके ज़िंदगी के बारे में आप लोग 10 सेंटेंस इंग्लिश में बोलेंगे। तो चलिए देख लिए कि जो डाकिया होता है वह बहुत शहरों या नगरों में रहता है, वह एक गरीब आदमी है। सो इसीलिए his house यानी उसका घर, इज यानी है, स्मॉल यानी छोटा। तो इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि इसीलिए उसका घर छोटा है। अगला सेंटेंस है it is made of brick and stone. It is यानी यह, इट यानी यह यानी घर के लिए प्रयोग हुआ है, यानी घर है, मेड ऑफ यानी बना हुआ, ब्रिक यानी ईंट, एंड यानी और, स्टोन यानी पत्थर। तो इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि जो घर है वह ईंट और पत्थर का बना हुआ है। यानी एक पोस्टमैन है जो कि बहुत सारे नगरों या शहरों में रहता है, वह गरीब आदमी है, उसका घर छोटा है, जिसका घर जो है पत्थर और ईंट का बना है। अब आप लोग जानेंगे कि वह जो पोस्टमैन है वह ड्रेस कैसे पहनता है। ड्रेस यानी पोशाक। He wears a khaki uniform. He यानी वह, वियर्स यानी पहनता है, अ यानी एक, खाकी यानी हल्के रंग का, यूनिफॉर्म यानी ड्रेस। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि वह एक हल्के रंग का कपड़ा यानी पोशाक पहनता है। तो यह जो सेंटेंस है प्रेजेंट टेंस का सिंपल यानी इनडिफिनिट टेंस है, प्रेजेंट इनडिफिनिट टेंस का सेंटेंस है। इसमें वियर वर्ब का पांचवा फॉर्म का यूज किया गया है। अगला सेंटेंस है on his head he wears a cap और अ टर्बन। ऑन यानी पर, his head यानी उसके माथे पर, ही यानी वह, वियर्स यानी पहनता है, अ यानी एक, कैप यानी टोपी, और यानी और या, अ यानी एक, टर्बन यानी पगड़ी। तो इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि अपने माथे पर वह एक टोपी या एक पगड़ी पहनता है। यानी जिस डाकिए की बात हो रही है वह अपने माथे पे या तो एक पगड़ी रखता है या तो फिर एक टोपी को पहनता है। तो ये भी वियर वर्ब है। इसका प्रयोग किसी पोशाक को पहनने को बतलाने के लिए किया जाता है।
अगला सेंटेंस है when he is on duty he carries a leather bag. When यानी जब, यहाँ पे कब नहीं होगा, इंट्रोगेटिव, अगर इस सेंटेंस में इंट्रोगेटिव मार्क्स होता तब जाकर के इस वर्ण का हिंदी मीनिंग कब होता है, लेकिन चूंकि यह इंट्रोगेटिव सेंटेंस नहीं है तो यहाँ पे व्हेन का हिंदी मीनिंग जब होता है। तो जब, ही यानी वह यानी डाकिया, इज यानी है, ऑन ड्यूटी यानी ड्यूटी पर, तब जाकर के वह क्या करता है, ही यानी वह, कैरेज यानी ढोता है, और यानी एक, लेदर बैग यानी चमड़ा का बना हुआ बैग। तो इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि जब जो पोस्टमैन है वह ड्यूटी पर होता है तब वह क्या करता है कि वह एक चमड़ा का बैग कैरी करता है यानी ढोता है। तो ये जो कैरीज लिखा है यह कैरी वर्ब का पांचवा फॉर्म है और यह जो टेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। अगला सेंटेंस है in this bag he keeps money orders and parcels. In this bag यानी इन यानी में, this bag यानी इस बैग में, ही यानी वह यानी डाकिया के लिए प्रयोग हुआ है डाकिया, कीप्स यानी करता है, मनी ऑर्डर्स यानी मनी का ट्रांसफर, एंड यानी और, पार्सल्स यानी पार्सल्स, यानी इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि उस बैग में वह जो डाकिया है वह मनी का लेन देन और पार्सल करता है। यानी जो डाकिया होता है उसके पास बहुत सारे लोगों का पैसा आता है और वह पैसे को कहाँ पहुँचाना है वह पहुँचाने का काम डाकिया करता है। और पार्सल भी बहुत चीज़ें उनके पास आती है, वह पार्सल को भी घर घर पहुँचाने का काम डाकिया का होता है। अगली सेंटेंस है in his hands he carries letters. In यानी में, his hands यानी अपने हाथों में, ही कैरीज, ही यानी वह, कैरीज यानी ढोता है, लेटर्स यानी एक से अधिक पत्रों को। तो इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि वह अपने हाथों में पत्रों को ढोता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे चित्र में देख सकते हैं। ये वो डाकिया है, ये जो है यहाँ पे हाथ में लेटर को लिया हुआ है और बहुत सारी चीज़ें को टांगे हुआ है, इसको आप लोग देख सकते हैं। आगे दिया गया है अब आप लोग जानेंगे कि यह जो आदमी है, जो डाकिया है, वह खाने में क्या खाता है। His food is simple. His यानी उसका, फूड यानी भोजन, इज यानी है, सिंपल यानी सादा या साधारण। तो इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि वह जो डाकिया है उसका भोजन साधारण है, यानी वह खाना जो है सादा सा खाना खाता है। He eats bread, rice, dal and vegetables. He यानी वह यानी डाकिया, डाकिया के लिए ही का प्रयोग किया गया है। अगर आपको पता नहीं है कि he, she, it, they, we, you ये सब क्या होते हैं तो इन सभी को प्रोनाउन बोला जाता है। प्रोनाउन में बहुत सारे प्रोनाउन होते हैं, जैसे personal pronoun, definite indefinite pronoun, interrogative pronoun और प्रोनाउन का यूज भी होता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि ही का प्रयोग हुआ है। तो अगर आप प्रोनाउन को डिटेल में सीखना चाहते हैं और उसका यूज भी सीखना चाहते हैं तो इसी चैनल पे आप लोगों को सिखाया गया है। आप लोग इस चैनल के डिस्क्रिप्शन, इस चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के प्रोनाउन वाले सीरीज को देख सकते हैं। डाकिया ही यानी डाकिया यानी वह खाता है रोटी, चावल, दाल और साग सब्जी। वेजिटेबल का हिंदी मीनिंग होता है साग सब्जी, राइस यानी चावल और ब्रेड यानी रोटी। तो इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि जो डाकिया है जिसकी बात की जा रही है उसका भोजन साधारण है, वह खाता है, क्या खाता है? ये रोटी खाता है, चावल खाता है, दाल खाता है और साग सब्जी खाता है। अगली सेंटेंस है he can't enjoy costly dishes. He यानी वह, वह यानी डाकिया, कांट एंजॉय यानी एंजॉय नहीं कर सकता है, कॉस्टली डिशेस यानी कॉस्टली चीज़ों को, कॉस्टली यानी कीमती और डिशेस यानी भोजनों को। यानी इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि जो डाकिया होता है वह बहुत बहुत महंगे खाने को खरीद नहीं सकता है, उसको एंजॉय नहीं कर सकता है, क्योंकि जो डाकिया भाई साहब होते हैं उन लोगों की सैलरी जो होती है दोस्तों थोड़ा कम होती है। अब आप लोग जानेंगे वर्क, यानी आप जानेंगे कि जो डाकिया होते हैं उनका काम क्या होता है। His work is very important. His work यानी उनका काम यानी डाकिया का काम, इज यानी है, वेरी इम्पोर्टेंट यानी बहुत महत्वपूर्ण। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि जो डाकिया है जिनकी बात हो रही है उनका काम बहुत महत्वपूर्ण है।
In this morning he goes to the post office. In यानी में, the morning यानी सुबह में, ही यानी वह, गोज यानी जाते हैं, the post office यानी पोस्ट ऑफिस। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि सुबह में वह पोस्ट ऑफिस जाते हैं। तो यह जो सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। तो अगर आप लोगों को टेंस नहीं आता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के जो भी आपको नहीं आता है, चाहे टेंस हो, नरेशन हो, पार्ट ऑफ स्पीच हो यानी noun, pronoun, adjective, verb, adverb, word meaning हो, किताब पढ़ने में दिक्कत है यानी Book reading नहीं आता है, जो भी आपकी बीमारी है सब कुछ सीरीज बाय सीरीज करके इसी चैनल पे सिखाया गया है। अगर आपको किसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाने नहीं आता है तो इस वीडियो को देखने के बाद यूट्यूब पे सर्च करें कि किसी भी चैनल के प्लेलिस्ट में कैसे जाएं और उसके बाद इस वीडियो के यानी इस चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के जो आपको नहीं आता है उन सभी चीज़ों के ऊपर वीडियो है, आप सभी वीडियो को देख करके आसानी से इंग्लिश सीख सकते हैं। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि उनका काम बहुत महत्वपूर्ण होता है, वह सुबह में पोस्ट ऑफिस जाते हैं। There be sorts out letters. There यानी वहाँ, ही यानी डाकिया, डाकिया के लिए ही का प्रयोग हुआ है। सॉर्ट्स आउट यानी छांटते हैं या चुनते हैं, लेटर्स यानी पत्रों को। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि वहाँ वह पत्रों को छांटते हैं या चुनते हैं। सॉर्ट आउट यह एक फ्रेजल वर्ब होता है, यह प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है जिसमें सॉर्ट आउट का पांचवा फॉर्म का यूज किया गया है। हर एक वर्ब का 5 फॉर्म होता है जिसे V1, V2, V3, V4, V5 के नाम से जाना जाता है। अगर आप लोगों को वर्ब याद नहीं है तो वर्ब वाले सीरीज इसी चैनल पे है, आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के मोस्ट स्पोकन वर्ब सीरीज को देखिए, तब आप जान जाएंगे कि वर्ब के 5 फॉर्म कौन कौन से होते हैं और उनका यूज कैसे होता है। ये पांचवा फॉर्म है सॉर्ट आउट, यह फ्रेजल वर्ब है। इसका हिंदी मीनिंग होता है चुनना, यानी एक एक चीज को चुनना। तो ये जाते हैं ऑफिस और चुनते हैं, बहुत सारे इनके पास पत्र होता है, डाकिया भाई के साहब ये चुनते हैं कि कौन सा पत्र किनके घर पहुंचाना है।
Then उसके बाद he goes from door to door and distributes them. उसके बाद यानी चुनने के बाद, ही यानी वह, गोज यानी जाते हैं, फ्रॉम डोर टू डोर यानी दरवाजे से दरवाजे, यानी इस दरवाजे से उस दरवाजे, और डिस्ट्रीब्यूट्स यानी बांटते हैं, देम यानी उन्हें। तो इतने का हिंदी मीनिंग हुआ कि उनका काम बहुत महत्वपूर्ण है। वह सुबह में पोस्ट ऑफिस जाते हैं, जाने के बाद जो भी उनके पास लेटर होता है उसको छांटते हैं, चुनते हैं। उसके बाद वह क्या करते हैं कि दरवाज़ा दरवाज़ा जाते हैं और उन पत्रों को वह बांटते हैं। तो डिस्ट्रीब्यूट वर्ब है, इसी से बना है डिस्ट्रीब्यूशन, इसी से बना है डिस्ट्रीब्यूटर। इस वर्ब से बहुत सारा वर्ड मीनिंग बना है। अगर आप जानना चाहते हैं कि इस वर्ब का यूज किस तरीके से होता है और कौन-कौन सा वर्ड मीनिंग बना है, तो इसी चैनल पे 101 वीडियो का एक सीरीज है, वर्ब का सीरीज है, जिसका नाम है मोस्ट स्पोकन वर्ब सीरीज। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस चैनल के प्लेलिस्ट में जा कर के ढूंढें मोस्ट स्पोकन वर्ब सीरीज। इसमें उन वर्बों को शामिल किया गया है जिनका डेली यूज होता है और साथ में उस वर्ब से कौन-कौन सा वर्ड मीनिंग बनाया गया है जिसका यूज डेली होता है, इस सीरीज में आप लोगों को मिलेगा। He must give the letters and the money orders to the right person. He must give यानी उन्हें अवश्य देनी चाहिए, the letters यानी पत्रों को, एंड यानी और, the money orders यानी जो इनके पास रुपये आए होते हैं वो, टू राइट यानी टू राइट पर्सन यानी सही आदमी को। तो इस सेंटेंस का हिंदी मीनिंग हुआ कि जो डाकिया होते हैं उनके पास जो भी पत्र आए हैं और जो पैसे आए हैं वह पत्र को और रुपये को डाकिए को सही आदमी तक पहुंचाने का काम इनका होना चाहिए। यानी इनको अपने काम को इस तरीके से करनी चाहिए कि इनका लेटर जिस आदमी के लिए आया है उस आदमी के पास पहुंच जाए और जिनका पैसा इनके पास आया है ये डाकिया उस आदमी को पैसा सही सही पहुंचा दे। अगला सेंटेंस है, अब आप लोग जानेंगे कि कंडीशन यानी किस तरीके से क्या इनका कंडीशन होता है। चलिए हम लोग जानते हैं। कंडीशन यानी स्थिति। He gets poor salary. He यानी वह यानी डाकिया, गेट्स यानी प्राप्त करते हैं, पुअर यानी कम, सैलरी यानी तनख्वाह। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि वह कम तनख्वाह पाते हैं। यानी जो डाकिया होते हैं उनको कम सैलरी यानी तनख्वाह मिलती है। तो ये भी प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। अगला है so his life is not happy. So यानी इसीलिए, his life यानी उनका जीवन, is not यानी नहीं होता है, हैप्पी यानी खुश। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि चूंकि उन लोगों को कम सैलरी मिलती है इसीलिए उनका जो जीवन होता है वह खुशी भरा नहीं होता है। यह जो सेंटेंस है प्रेजेंट टेंस का सिंपल सेंटेंस है, यानी जो प्रेजेंट होता है उसका सिंपल सेंटेंस है। प्रेजेंट का सिंपल सेंटेंस वैसा सेंटेंस जिसमें किसी भी तरह का कोई क्रिया ना हो, जैसे आप खुश हैं, आप उदास हैं, आप मोटे हैं, आप पतले हैं, इसमें किसी भी तरह का काम नहीं होता है इन सेंटेंसों से, तो इन सेंटेंस को बोला जाता है प्रेजेंट सिंपल सेंटेंस। और वैसी सेंटेंस जिसमें किसी तरह का क्रिया हो, जिसमें किसी तरह का काम हो, तो उसको बोला जाता है प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस। यानी एक टेंस वाले सेंटेंस होते हैं, एक सिंपल सेंटेंस होते हैं, इन दोनों में अंतर जानना है, उपयोग सीखना है, तो इसी चैनल पे आप लोगों को सिखाया गया है। His condition must be improved. His condition यानी उसकी, उनकी स्थिति, यानी डाकिया की अवस्था जो सिचुएशन है, मस्ट बी इम्प्रूव्ड यानी इम्प्रूव्ड की जानी चाहिए। इम्प्रूव का हिंदी मीनिंग होता है सुधार करना। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि जो डाकिया होते हैं उनकी स्थिति में सुधार की जानी चाहिए, यानी अवश्य सरकारों के द्वारा इनकी शैली में सुधार की जानी चाहिए। तो अगर आप लोगों को must, may, might, can, could, should का यूज नहीं आता है तो सब कुछ इसी चैनल पे सिखाया गया है। His children should get free education. His children यानी उनके बच्चे, should get यानी पानी चाहिए, फ्री एजुकेशन यानी फ्री का एजुकेशन। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि जो डाकिया होते हैं उनके बच्चे को फ्री में एजुकेशन दी जानी चाहिए। यानी सरकार को ऐसी विधि व्यवस्था बनानी चाहिए कि जो हमारे डाकिया भाई हैं उन लोगों को, बच्चे जो हैं उनको फ्री में एजुकेशन प्राप्त हो। He should get more money, he should get more pay.
ही यानी उन्हें यानी डाकिए को, should get यानी देनी चाहिए, मोर पे यानी अच्छी सैलरी। तो इसका हिंदी मीनिंग हुआ कि सरकार को ऐसा विधि व्यवस्था करनी चाहिए कि जो पोस्टमैन होते हैं उनको अच्छा वेतन मिलनी चाहिए, क्योंकि ये लोग हम लोगों का कहीं का पता, बहुत दूर दूर का पता अच्छे अच्छे जगह पे पहुंचाते हैं। यह एक अच्छा समाज सेवी है, तो इन लोगों को अगर अच्छा वेतन मिलता है तो घर अच्छा चलेगा, तो हम लोगों का देश पे अपना योगदान बेटर तरीके से देंगे। इस तरीके से यह ज़मीन हमेशा हमेशा खुशहाल रहेगी।